जजबा आपको किसी भी परिष्थिती से निपटने में सक्षम मनाया, किसी भी परिष्थिती, अच्छा है कि तुमने फर्मान पड़ा, किसी और ने बढ़ा होता तो यहीं दफन कर दी होते हैं, वो हिंदुस्तान के शहेंचा है, बोले हम भी हैं, लड़ेंगे, हिस्ट्री म उससे बड़ा एक्जामपल नहीं, खत्रा बड़ा था सर, गेम बड़ा था, और 18 लोगों ने बंगाल पर कब्जा कर देए, Temperament is a thing which will help you to handle any situation, एक छोटा सा किस्णा सुनाता हूं आपको, बड़ा छोटा सा, बक्तियार खिल जी को लेकर बड़ा हंगामा हुआ खिल जी, बक्तियार जंक्शन है उधर, तो उसको नाम बदलना हुआ कि बक्तियार खिल जी लुटी रहा था, नालंदा विश्विध्याल उसने लुटा था, तो उस रेल्वे स्टेशन का नाम बदल देना चाहिए, बिल्कुल बदल देना चाहिए, सर, उस पे बदले ना बदले, वो सरकार के बात है, लेकिन उसकी मैं एक कहानी सुनाता हूं बक्तियार खिल जी की, देखे, जजबा किसको कहते हैं, और जजबा क क्या परिणाम होते हैं, मैं टेंपरामेंट की बात कर रहा हूं, तो मुहम्मद गौरी ने भारत पर हमला किया, 1191 में पहली तराइन की लड़ाई लड़ी और पृत्वी राज चौहान से हार गया, 1192 में उसने दूसरी तराइन की लड़ाई लड़ी और पृत्वी राज चौहान को हराया, दिल्ली पर उसका कब्जा, दिल्ली और अजमेर पर, 1194 में आया, चंदावर का युद्ध लड़ा, जैचन, खतम, और अब तुर्कों का कब्जा, गजनी से वारनसी तक, अब तुर्कों का कब्जा, 1194 महम्मद गौरी, गौरी, फिर वो 1494 के बाद, चंदावर के बाद बाहर, हिंदुस्तान का कमांड उसने अपने कमांडरों के ऊपर छोड़ दिया, कुतुबुदी नाबग, इंदप्रस में बैठा हुआ था, और बनारस में उसका एक सेनपदी था बक्तियार खलजी, तो बक्तियार खलजी ने का यार बनारस में खाली बैटे हो, जरा आगे देखे क्या है, आगे निकले सब, आगे निकले बिहार में कोई था नहीं, नालंदा मिला उनको, नालंदा में योग, ध्यान यही बाते चल रही थी, उन्हें सवन में नहीं आया, उसे उन्होंने मिटाया, जलाया, आगे बढ़े, क्यों देखे आगे क्या है, आगे गए, तो बंगाल, कम्परमेंट क्या क्या करता है तो यह मुश्किल से साथ आठ सो लोग थे बंगाल राज आठ सो लोग तो इन लोग ने प्लान बनाया वक्तियार खलजी ने प्लान बनाया और उस प्लान में सिर्फ अठारा लोग शामिल हुए 18 मैं लिख दे रहा हूं यहां पर पर यह का बक्तियार खलजी ने प्लान मनाया और उस कहानी में सिर्फ 18 लोग शामिल थे और प्लान यह था कि 8 लोग घोड़े के व्यापारी बनकर लक्षमन सेन के दर्बार में जाएंगे उस समय आरब से व्यापारी आते ही थे वो कोई नई बात थी नहीं और 10 लोग दर्बार के ब 18 खत्रा बड़ा था सर गेम बड़ा था 18 लोग और यह आठ लोग अंदर पहुंचे घोड़े के व्यापारी बनकर और उसे बाच्चीत में लोगों ने हत्यार निकाल लिया लोग दल्वार चलाने लगे तीन-चार लोग दल जी की तरफ पलट गये एक कि सलीम को बुलाओ सल्मान को बुलाओ है और लक्षमन सेन जाकर किसी ने कहा कि सार बाहर तो पूरी तुर्की सेथ सेना कड़ी है और लक्षमन सेन पीछे के दरवाजे से भाग गया और 18 लोगों ने बंगाल पर कब्जा कर लिया, 18 बाद में पता चला पीछे कुछ था ही नहीं, यह है जजबा, सब में नहीं होता, सब में नहीं होता, इसलिए बाकी लोगों को उत्साह की ज़रुरत पड़ती है, जजबा का सबसे बड़ा एक्जामपल है, राना प्रताब, हिस्ट्री में उससे बड़ा एक्जामपल नहीं है, दूसरा को एक्जामपल अगर जजबे का है, तो भगत सिंग, भगत सिंग तो, सर वो तो खैर, अपवाद human being है इस धर्दी पर, राना प्रताब के पास delegation गया, सारे राजा महराजा अपर से दोस्ती कर रहे हैं और आप फालतू में बैठे हुएं इस तरह से, और करना क्या है, दोई काम करना है, सजदा करना है, पईबोष करना है, हिंदुस्तान के शहिंचा है, गोले हम भी है, अपर बहुत समझदार बुद्धिमान दो था ही, उसने इक ब्राम्मण से फर्मान पढ़ाया अपना, तो कि ब्राम्मण को मारा नहीं जा सकता था, तो राणा ने कहा, अच्छा है कि तुमने फर्मान पढ़ा, किसी और ने पढ़ा होता तो यहीं दफन कर दी होते है, लड़ेंगे, बाबर अपनी जीवनी में लिखता है, कि मैंने अपनी पूरे युद्ध के इतियास में, राणा सांगा जैसा योद्धा नहीं देखा, जजबा है सर, हार और जीत तो एक अलग चीज है सर, जो हार के डर से लड़ेगा ही नहीं, उसको मज़ा ही कहां आएगा जीवन में, झालग झालग उन्या कि मुद्धा भूप्ट नहीं, आएगा है सर, ह吗?